अलो दोस्तों, आज है 2nd March 2021 और दा फोन पेज की न्यूस रॉंड अप मापका स्वागत है PUBG New State जल्द ही लॉंच होने वाला है बट इंडिया में अभी तक इसकी लॉंच डेट नहीं आई है अब PUBG Corporation के Parent Company Craft & Games खुदी PUBG को Redesign करके डियलोप कर रही है और इसे New Face में लॉंच करने जा रही है बट डियलोपर के तरफ से अभी तक कोई Confirmation नहीं आया है बट इसके Worldwide Pre-Registration Google Play Store और Apple App Store पर हो रहे है अब देखते है PUBG New State इंडिया में लॉंच होता भी है या नहीं बट इंडियन गेमर्स को इस गेम के लॉंच से बहुत ही उमीद है I hope maybe ये गेम इंडिया में जल्दी लॉंच हो और अगर आप सबको PUBG New State से related कोई भी फीचर में नूस चाहिए तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताए Redmi Note 10 से इंडिया में चार मार्स को लॉंच होने वाली है और इस से लाइन अप में आपको तीन फोन्स देखने को मिलेगे Redmi Note 10, Note 10 Pro and Note 10 Pro Max बट ओफिशल लॉंच से पहले Redmi Note 10 आफ्लाइन स्टोर पर बेचा जा रहा है एक ट्विटर यूजर ने Note 10 के हैंड्स ओन वीडियो ट्विट करी है अगर हम इस वीडियो में देखे तो फोन गिरे कलर में है बैक साइट कॉइट केमरा सेट आप एन LED फ्लेश स्कोर मोडूल में देखने को मिलते है और नीचे की तरफ Redmi का लोगो दिखता है इसका बैक पैनल शायद पॉली कारबोनेट या एक ग्लास से बना हुआ है और फॉरंट साइट टॉप सेंटर में इसका पांच होल दिया गया है सेल्फी केमरे के लिए बॉटम में टाइप सी पोर्ट, 3.5 mm जैक, स्पिकर गुरिल एन माइक्रोफोन देखने को मिलता है और इसके टॉप पर हमें फिर से एक स्पिकर गुरिल एन आयर ब्लस्टर दिखता है राइट साइट पर वॉल्म और पाउर बटन पर ही फिंगर पिंट स्केनर दिखाई दिया गया है और लेफ साइट पर सिम ट्रे है और राइटमी नोट 10 के अबाउट फोन में हमें MIUI 12 रन होते वए दिखाई दिया गया है जो कि एंडरोट 11 पर बेस्ट है ये फोन तमिलनाडू के मदूराई में अनिस मोगाल स्टोर से बेचा जा रहा था और मज़ेदार बात ये है कि स्टोर के इंस्टागराम हैंडल से रैटमी नोट 10 के एंडस ओन वीडियो दाले गई थी जो कि आप डिलिट कर दी गई है और ये फोन गिरें मार्केट में 27,000 का बेचा जा रहा था बिना रिटेल बॉक्स के इसका मतलब ये है कि ये फोन पर वारेंटी कवर्ड नहीं होगी रियल मीने इस अब ते अपने नारजो सिर्ज के दो फोन इंडिया में लॉंच कर दिये नारजो 30 Pro और नारजो 30A 30A की कुछ highlights की बात करें तो इसमें हमें 6000 mh की बैटरी मिलती है MediaTek का हेलिए G85 Gaming Processor और Diagonal Strip Design और इस फोन के दो variant आते हैं 3GB RAM, 32GB ROM वाली की प्राइज है 999 और इस फोन की 1st cell 5th March को 12 बजे से Flipkart के साथ साथ Realme का official website पे भी होगी अब हम नारजो 30A के कुछ main features की बात करते हैं इसमें में Dimensity 800U Processor मिलता है 120Hz Refreshed Display, 48 में पिक्सल का main camera and 5G connectivity और इस फोन के 6GB RAM और 64GB Storage वाली की प्राइज है 16,999 और इसका 2nd variant जो की 8GB RAM और 128GB ROM के साथ आता है इसकी प्राइज 19,999 और इस फोन की पहली साथ 30A से एक दिन पहले 4 मार्स को बारान उन से Flipkart और Realme के official site पे start होगी Realme ना अपना Buds Air 2 भी launch कर दिया है जिसके price 3299 की है और इसके साथ Realme ना अपनी gaming accessories भी निकाली है जिसके अंदर आपको trigger, finger slips और cooling back clips भी देखने को मिलते हैं और ये gaming accessories आपको only Realme के official sites पर ही मिलीगी Realme के CEO मादव सेट ना अपनी एक tweet में Realme 8 को tease किया है अगर हम Realme 8 की कुछ leaks specs की बात करें तो इसमें हमें 108 megapixel का primary camera मिलेगा Media Deck का Diamond City 720 processor और ये phone इस मन के end में या फिर April के starting में इंडिया में launch हो जाएगा Realme का gaming phone जो कि Realme race नाम से लिख हुआ था मगर आप Realme GT बन कर सामने आया है इसके कुछ box की में जैसो specification लिख हुए है इसमें आपको 6.8 inch की OLED screen मिलेगी with 160 Hz refresh rate display जो कि वर्ल्ड का first 160 Hz refresh rate वाले पेलफोन होगा 125 की fast charging, 12GB RAM and Snapdragon 888 processor और ये phone globally 4 March को launch होने वाला है मगर इंडिया में इसकी launch ही अभी दर कोई ख़बर नहीं आई है Samsung का next budget phone Galaxy M12 11 March को Amazon.in पर launch होने वाला है और report से पता चला है कि इस phone में 90 Hz का display आएगा Exynos 850 processor और 6000 mAh की battery और ये phone की expected price 12,000 की होगी और Samsung अपने A series के 3 phones इंडिया में जल्दी launch करने वाला है जिनके नाम Galaxy A32, A52 and A72 है Redmi K40 जो के इस हपते चाइना में launch हुआ है अब वो globally market में POCO 5G के नाम से आएगा अगर हम इसके कुछ main specs की बात करें तो इसमें 6.7 इंच की AMOLED screen with 120 Hz refresh rate display Snapdragon 870 processor and 48 में पिक्सल के main camera और इसकी price चाइना में 1.999 यूँआन की है अगर हम इसको इंडियन currency में convert करें तो ये 22,400 का होगा अब देखना ये है कि इंडिया में ये phone कब और किस price पर आएगा OnePlus अपनी 9 series का announcement teaser वीडियो आट मार्स को निकलने वाली है rumor से पता चला है कि OnePlus 9 series 23 मार्स को globally launch हो सकती है इस series में आपको 3 models देखने को मिलेगे OnePlus 9, 9 Pro and 9e 9e के कुछ specification लिख हो गया है इसमें हमें 6.5 inch की screen with 90 Hz refresh rate display Snapdragon 690 processor, 64 megapixel का main camera and 5000 mAh की बैटरी मिलेगी और ये phone की price तकरिवन 20-25 अरगे बीच में होगी इसके अलावा 9 Pro के भी कुछ features लिख हुए है इसमें में 6.7 inch की QHD plus screen मिलेगी with 120 Hz refresh rate display Snapdragon 888 processor और 65 watt की fast charging और ये phone के expected price अरण 52,000 से 57,000 के बीच में होगी OnePlus 9 में आप Oxygen OS के stable update आगया है जो की Android 11 पर based है Netflix ने automatic download option अपने app में डाल दिया है इस option के on होने पर Netflix आपकी voice history के साब से recommendate series अपने आप offline viewing के लिए download कर देगा VTelecom ने हंगामा के साथ partner shape में अपनी movie rental service launch कर दी है जिससे आप movie rent पे लेकर देख सकते है आज के लिए इतने ही दोस्तो See you next week Thanks for watching